नमस्कार विद्यार्थियों, आशा है कि आप स्वस्थ व प्रसन्न होंगे। आइए आज के सत्र में हम जिन अधिगम बिंदुओं पर चर्चा करेंगे वह हैं जीव और उसका पर्यावरण, जीवों के जीवन को प्रभावित करने वाले प्रमुख अजैव कारक, अजीवीय कारकों के प्रति जीवों की अनुक्रियाएँ। आज के सत्र के अधिगम उद्देश्य हैं पारिस्थितिकी की परिभाषा को समझना, वार्षिक तापमान तथा वर्षण के संदर्भ में जीवों का वितरण को समझना, भारतवर्ष के प्रमुख जीवों को समझना, प्रमुख अजैव कारकों जैसे तापमान, जल, मृदा और प्रकाश का जीवधारियों पर प्रभाव समझना, अजीवीय कारकों के प्रति जीवधारियों की अनुक्रिया के तरीकों को समझना, विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण और अवलोकन कौशल का विकास होना, कक्षा में प्राप्त किए गए ज्ञान को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ना। विद्यार्थियों, हमारे जैविक विश्व में लुभावनी विविधता और आश्चर्यजनक जटिलता है। हम जीव विज्ञानीय संगठन के विभिन्न स्तरों पर अन्वेषी प्रक्रमों से इसकी जटिलता को समझने का प्रयास कर सकते हैं। ये जीव विज्ञानीय संगठन स्तर हैं बृहत अणु कोशिकाएँ, ऊतक अंग, व्यष्टि जीव, समष्टियाँ, समुदाय, पारितंत्र और जीवों। इस संगठन के किसी भी स्तर पर हमारे मन में दो प्रकार के प्रश्न उठ सकते हैं। उदाहरण के लिए, जब हम बाग में सुबह बुलबुल को गाते सुनते हैं तो प्रश्न उठता है, पक्षी कैसे गाता है या पक्षी क्यों गाता है? कैसे प्रकार के प्रश्नों में प्रक्रम के पीछे क्रियाविधि को जानने की जिज्ञासा है, जबकि क्यों प्रकार के प्रश्नों में प्रक्रम का महत्व तलाशा जाता है। इस उदाहरण में पहले प्रश्न का उत्तर पक्षी में वाक यंत्र और कंपमान अस्थि का प्रचालन हो सकता है। उदाहरण में पहले प्रश्न का उत्तर पक्षी में वाक यंत्र और कंपमान अस्थि का प्रचालन हो सकता है, जबकि दूसरे प्रश्न के उत्तर में कहा जा सकता है कि प्रजनन ऋतु के दौरान पक्षी को अपने साथी से बात करने की आवश्यकता हो सकती है। जब आप अपने चारों ओर प्रकृति को वैज्ञानिक दृष्टिकोण से देखेंगे तो आपके मन में निश्चित रूप से दोनों प्रकार के अनेक दिलचस्प प्रश्न उठेंगे। रात को खिलने वाले फूल आमतौर पर सफ़ेद क्यों होते हैं? भ्रमर को कैसे पता चलता है कि किस फूल में मकरंद है? कैक्टस में इतने सारे कांटे क्यों होते हैं? चूजे कैसे अपनी माँ को पहचान लेते हैं? आदि आदि।
आप पिछली कक्षाओं में सीख चुके हैं, पारिस्थितिकी एक ऐसा विषय है जिसमें जीवों के बीच या जीवीय तथा भौतिक, अजीवीय, अंग्रेजी में एबायोटिक पर्यावरण के बीच होने वाली पारस्परिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। मूल रूप से पारिस्थितिकी जीवीय संगठन के चार स्तरों से संबंधित है: जीव, समष्टियां, समुदाय और जीवों। आज के सत्र में हम पारिस्थितिकी के जैविक स्तर के बारे में जानेंगे। जैविक स्तर पर पारिस्थितिकी मूल रूप से कायिकीय पारिस्थितिकी है, जिसमें विभिन्न जीव न केवल जीवित रहने के लिए बल्कि जनन के संदर्भ में अपने पर्यावरण के प्रति अनुकूलित हो जाते हैं। आपने पहले की कक्षाओं में पढ़ा होगा कि पृथ्वी का सूर्य के चारों ओर घूर्णन, इसके अक्ष का झुकाव, तापमान की तीव्रता और अवधि किस प्रकार वार्षिक परिवर्तनों का कारण बनता है, जिसके फलस्वरूप भिन्न ऋतुएं बनती हैं। स्क्रीन पर दिखाए जा रहे चित्र को ध्यान से देखिए। आप यह चित्र देखकर समझ पा रहे होंगे कि किस प्रकार यह वार्षिक परिवर्तन, तापमान और वर्षण मिलकर मुख्य जीवों का निर्माण करते हैं, जैसे कि मरुस्थल, घासस्थल, उष्णकटिबंधीय वन, शीतोष्ण वन, शंकुधारी वन, उत्तर ध्रुवीय, अल्पाइन टुंड्रा वर्षा वन और टुंड्रा। बरसात या वर्षण में वर्षा और हिम दोनों शामिल हैं। प्रत्येक जीवों के अंदर ही क्षेत्रीय और स्थलीय विभिन्नताओं के कारण आवासों में व्यापक विविधता है। स्क्रीन पर आप भारतवर्ष के प्रमुख जीवों देख सकते हैं, जैसे कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, पर्णपाती वन, मरुस्थल तथा समुद्र तट। विद्यार्थियों, पृथ्वी ग्रह पर जीवन न केवल थोड़े से अनुकूल आवासों में ही है, बल्कि चरम और कठोर आवासों में भी है, जैसे कि झुलसते राजस्थानी मरुस्थल, निरंतर वर्षा से भीगे मेघालय के वन, गहरे महासागर की खाइयाँ, वेगवती सरिताएं, ध्रुवीय क्षेत्रों की स्थायी तुषार भूमि, ऊंचे पर्वत शिखर, गर्म झरने और दुर्गंध युक्त कंपोस्ट गर्त आदि कुछ नाम हैं। यहाँ तक कि हमारी आंत भी सूक्ष्म जीवों की हजारों जातियों का बेजोड़ आवास है। विभिन्न आवास की भौतिक और रासायनिक स्थितियों में इतनी अधिक विविधता के मुख्य तत्व क्या हैं? सबसे महत्वपूर्ण तत्व तापमान, जल, प्रकाश और मृदा हैं। हमें यह याद रखना जरूरी है कि भौतिक, रासायनिक, अजीवीय या जैव घटक अपने आप से पूरी तरह किसी जीव के आवास की विशेषता नहीं बताते।
आवास में जीवीय, अंग्रेजी में बायोटिक घटक भी शामिल हैं, जैसे कि रोगजनक, अंग्रेजी में पैथोजन, परजीवी, परभक्षी और जीव के वे सभी स्पर्धी जिनके साथ यह लगातार पारस्परिक क्रिया करता है। एक लंबे समय में प्राकृतिक वरण द्वारा अपने आवास में उत्तरजीविता, अंग्रेजी में सर्वाइवल और जनन को इष्टतम बनाने के लिए जीव ने अनुकूलन का विकास किया। प्रत्येक जीव का उन परिस्थितियों का एक निरंतर प्रयास होता है जिसमें वह सहन कर सकता है। उपयोग किए जाने वाले संसाधनों की विविधता तथा पारितंत्र में उसकी एक विशिष्ट क्रियात्मक भूमिका होती है। यह सब सामूहिक रूप से उसका निकेत बनाते हैं। आइए अब कुछ प्रमुख अजैव कारकों पर चर्चा करते हैं जो जीवों के जीवन को प्रभावित करते हैं। अजैव कारकों में तापमान एक प्रमुख कारक है। तापमान पारिस्थितिक रूप से सबसे ज़्यादा प्रासंगिक पर्यावरणीय कारक है। आप जानते ही हैं कि पृथ्वी पर औसत तापमान ऋतु के अनुसार बदलता रहता है। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर और मैदानों से पर्वत शिखरों की ओर उत्तरोत्तर घटता रहता है। ध्रुवीय क्षेत्रों में उच्च तुंगता, अंग्रेजी में एल्टीट्यूड वाले क्षेत्रों में तापमान अवशून्य, अंग्रेजी में सब जीरो से लेकर ग्रीष्म में उष्णकटिबंधीय मरुस्थलों में 50 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक पहुँच जाता है। लेकिन कुछ बेजोड़ आवास भी हैं, जैसे गर्म झरने और गहरे सागर के उष्ण जलीय निकास, जहां औसत तापमान 100 डिग्री सेंटीग्रेड से भी अधिक होता है। यह सामान्य ज्ञान है कि आम के पेड़ कनाडा और जर्मनी जैसे शीतोष्ण देशों में नहीं होते हैं और न हो सकते हैं। हिम चीते केरल के जंगलों में नहीं मिलते और ट्यूना मछली महासागर के शीतोष्ण अक्षांशों में कभी-कभार ही पकड़ी जाती है। जीवधारियों के लिए तापमान के महत्व को आप उस समय अच्छी तरह से सराह सकते हैं जब आपको पता चले कि यह प्रकिण्वों, अंग्रेजी में एंजाइमों की बलगति अर्थात काइनेटिक्स को प्रभावित करता है। इसके द्वारा आधारी उपापचय जीव के अन्य कारकीय प्रकारों और उसकी गतिविधियों को प्रभावित करता है। कुछ जीव तापमानों के व्यापक परास अर्थात चरम को सहन कर सकते हैं और उसमें खूब बढ़ते हैं। ये पृथुतापी अंग्रेजी में यूरिथर्मल कहलाते हैं, लेकिन उनमें से अधिकांश तापमानों की कम परास में ही रहते हैं। ऐसे जीव तनुतापी अंग्रेजी में स्टीनोथर्मल कहलाते हैं। विभिन्न जातियों के भौगोलिक वितरण काफी हद तक उनकी तापीय सहन शक्ति पर निर्भर है।
जल तापमान के बाद जीवों के जीवन को प्रभावित करने वाला एक अन्य महत्वपूर्ण कारक है। वास्तव में पृथ्वी पर जीवन पानी में ही जन्मा था और यह बिना पानी के अपने आप में इसका प्रतिपालन नहीं हो सकता। मरुस्थल में इसकी उपलब्धता इतनी सीमित है कि केवल विशेष अनुकूलताओं के कारण ही जीवों का यहाँ रहना संभव है। पादपों की उत्पादकता और वितरण भी पानी पर बहुत ज़्यादा निर्भर है। आप सोचते होंगे कि महासागरों, झीलों और नदियों में रहने वाले जीवों को जल संबंधित समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता होगा, लेकिन यह सच नहीं है। जलीय जीवों के लिए जल की गुणता अर्थात रासायनिक संगठन पीएच महत्वपूर्ण होता है। लवण की सांद्रता प्रति हजार वर्ग में लवणता के रूप में मापी गई है, जो कि अंतःस्थलीय जल में पाँच से कम, समुद्र में 30 से 35 और कुछ अति लवणीय लगूनों में 100 से अधिक होती है। बहुत से अलवण जल प्राणी समुद्र के पानी में और समुद्री प्राणी अलवण जल में लंबे समय तक नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें परासरणी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कुछ जीव लवणता की व्यापक परास के प्रति सहनशील होते हैं, पृथुलवणी अंग्रेजी में यूरीहेलाइन कहलाते हैं, लेकिन अन्य कम परास में सीमित होते रहते हैं, तनुलवणी अंग्रेजी में स्टीनोहेलाइन कहलाते हैं। विद्यार्थियों, तीसरा अजैविक कारक जो जीवों को सबसे अधिक प्रभावित करता है वह है प्रकाश। पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा खाद्य उत्पन्न करते हैं। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जो ऊर्जा के स्रोत के रूप में धूप उपलब्ध होने पर संभव है। इसलिए हम जीवधारियों के लिए विशेष रूप से स्वपोषियों अर्थात ऑटोट्रॉप्स के लिए प्रकाश के महत्व को समझ सकते हैं। वनों में अनेक जातियों के छोटे पौधे, शाक और झाड़ियाँ बहुत हल्के प्रकाश वाली परिस्थितियों में इष्टतम प्रकाश संश्लेषण करने के लिए अनुकूलित हैं, क्योंकि उन पर सतत लंबे वितानमय पेड़ों की छाया रहती है। बहुत से पौधे भी पुष्पन हेतु अपनी दीप्तिकालिक अर्थात फोटोपीरियोडिक आवश्यकता की पूर्ति के लिए धूप पर निर्भर होते हैं। बहुत से प्राणियों के लिए भी प्रकाश इस रूप में महत्वपूर्ण है कि वे प्रकाश की तीव्रता और अवधि दीप्तिकाल में दैनिक तथा मौसमी विभिन्नताओं को अपनी चारे की खोज, अंग्रेजी में फॉरेजिंग, जनन और प्रवासी गतिविधियों का समय तय करने के लिए संकेत के रूप में काम में लाते हैं।
पृथ्वी पर प्रकाश की उपलब्धता तापमान से निकट से संबंधित है क्योंकि दोनों का स्रोत सूर्य है। लेकिन महासागरों की गहराई 500 मीटर से अधिक में पर्यावरण निरंतर अंधकार में रहता है और वहाँ रहने वालों को यह मालूम नहीं है कि सूर्य नामक खगोलीय ऊर्जा का कोई स्रोत भी है। तब उनकी ऊर्जा का क्या स्रोत होगा? विचार कीजिएगा। सौर विकिरण की स्पेक्ट्रमी गुणता भी जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। सौर विकिरण की स्पेक्ट्रम का पराबैंगनी घटक बहुत से जीवों के लिए हानिकारक है। महासागर की भिन्न-भिन्न गहराइयों में मिलने वाले समुद्री पादपों के लिए दृश्य स्पेक्ट्रम के सभी रंग घटक उपलब्ध नहीं हैं। आइए अब एक और अजैविक कारक मृदा की बात करते हैं। विभिन्न स्थानों में मृदा की प्रकृति और गुण भिन्न-भिन्न हो सकते हैं और होते हैं। यह जलवायु, अपक्षय प्रक्रम, अंग्रेजी में वेदरिंग प्रोसेस, क्या यह वाहित या अवसादी अर्थात सेडिमेंट्री है और इसका विकास कैसे हुआ, इन सब बातों पर निर्भर है। मृदा की विभिन्न विशेषताएं जैसे कि मृदा संघटक, कण साइज और पुंजन मृदा के अंतःस्रवण अंग्रेजी में परकोलेशन तथा जल धारण क्षमता का निर्धारण करते हैं। इन विशेषताओं के साथ-साथ पीएच, खनिज संगठन और स्थलाकृति अंग्रेजी में टोपोग्राफी जैसे प्राचल काफ़ी हद तक किसी क्षेत्र की वनस्पति का निर्धारण करते हैं। इसके बाद यह सब मिलकर तय करते हैं कि उस क्षेत्र में किस प्रकार के प्राणियों का पालन पोषण हो सकता है। इसी प्रकार जलीय पर्यावरण अवसादी विशेषताएं प्राय वहां पनपने वाले नितलस्थ प्राणियों के प्रकार का निर्धारण करती हैं। विद्यार्थियों, आइए अब यह समझने का प्रयास करते हैं कि जीव अजीवीय कारकों के प्रति किस प्रकार अनुक्रिया करते हैं। यह अनुभव कर लेने के बाद कि अनेक आवासों की अजीवीय परिस्थितियां कभी-कभी सशक्त रूप में परिवर्तित हो सकती हैं। मैं पूछना चाहूँगी कि इस तरह के आवासों में रहने वाले जीव दबाव वाली परिस्थितियों का सामना कैसे करते हैं या कैसे उन परिस्थितियों में रहने की युक्ति ढूंढ लेते हैं। जीवों द्वारा आंतरिक पर्यावरण अर्थात होमियोस्टेसिस को स्थिर रखने से इष्टतम कार्य निष्पादन हो सकता है, लेकिन परिवर्तनशील बाह्य पर्यावरण के संदर्भ में केवल कुछ ही जीव नियामक होमियोस्टेसिस के लिए सक्षम है। जीव अपने आंतरिक पर्यावरण का आंशिक रूप से नियमन कर लेते हैं अथवा केवल उनके अनुरूप कर लेते हैं, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाए गए चित्र में आप देख पा रहे होंगे। इस प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास करने से पहले मुझे यह पूछना चाहिए कि आखिर अत्यधिक परिवर्तनशील बाहरी पर्यावरण जीवों को क्यों परेशान करता है?
आप आशा कर रहे होंगे कि अपने अस्तित्व के लाखों सालों के दौरान अनेक जातियों ने अपेक्षाकृत स्थिर स्थायी आंतरिक शरीर के भीतर ही पर्यावरण विकसित कर लिया होगा। यह आंतरिक पर्यावरण सारे जैव रासायनिक अभिक्रियाओं, अंग्रेजी में रिएक्शंस और कारकीय प्रकार्यों को अधिकतम दक्षता से होने देता है और इस प्रकार जातियों की तंदुरुस्ती को बढ़ाता है। उदाहरण के लिए यह निरंतरता शरीर के इष्टतम तापमान और शरीर के तरल पदार्थों के परासरणी सांद्रण के रूप में हो सकता है। तब आदर्शतः जीवों को अपने आंतरिक पर्यावरण अर्थात समस्थापन होम्योस्टेसिस कहा जाने वाला प्रक्रम की स्थिरता अर्थात कॉन्स्टेंसी बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए, भले ही परिवर्ती बाह्य पर्यावरणीय परिस्थितियां उसके समस्थापन को बिगाड़ना चाहें। इस महत्वपूर्ण संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए हम एक सादृश्य की चर्चा करते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति परिवेश का तापमान 25 डिग्री सेंटीग्रेड होने पर सर्वोत्तम रूप से कार्य कर सकता है और जब बाहर झुलसाने वाली गर्मी या जमा देने वाली ठंड हो तब भी वह अपने निष्पादन को सर्वोत्तम बनाए रखना चाहता है। यह घर में, कार में यात्रा करते हुए अपने कार्यस्थल पर गर्मियों में वातानुकूलक अर्थात एयर कंडीशनर और सर्दियों में तापक अर्थात हीटर का प्रयोग करके ऐसा कर सकता है। तब भले ही उसके बाहर का मौसम कुछ भी हो, उसका निष्पादन हमेशा अधिकतम होगा। यहाँ व्यक्ति का समस्थापन कारकीय साधनों के बजाय कृत्रिम साधनों द्वारा हासिल किया गया है। दूसरे जीव इन स्थितियों में कैसे रहते हैं, आइए इन संभावनाओं पर विचार करते हैं। पहला है नियमन करना। कुछ जीव समस्थापन कारकीय कभी-कभी व्यवहारिक भी साधनों द्वारा बनाए रखते हैं, जिससे शरीर का तापमान, परासरणी सांद्रण आदि स्थिर बना रहता है। सभी पक्षी और स्तनधारी और बहुत थोड़े से निम्न कशेरुकी और कुछ अकशेरुकी जातियां वास्तव में ऐसा नियमन, ताप नियमन और परासरण नियमन बनाए रखने में सक्षम है। विकासवादी जीव वैज्ञानिकों का विश्वास है कि स्तनधारियों की सफलता इस कारण के पीछे है कि वह अपने शरीर का तापमान स्थिर बनाए रखने में सक्षम है, चाहे वे अंटार्कटिका में रहें या सहारा के रेगिस्तान में।
अधिकतर स्तनधारियों द्वारा अपने शरीर के तापमान को नियमित रखने के लिए जो क्रियाविधि अपनाई जाती है, वह ऐसी है जैसे कि मानव अपनाते हैं। हम शरीर का तापमान 37 डिग्री स्थिर रखते हैं। ग्रीष्म ऋतु में जब बाहर का तापमान हमारे शरीर के तापमान से अधिक होता है, तब हमें पसीना आता है। गर्मी के फलस्वरूप पसीना का वाष्प बनकर उड़ने से होने वाला शीतलन वैसा ही है जैसे कि डेजर्ट कूलर चलने पर शरीर का तापमान कम हो जाता है। शीत ऋतु में जब पर्यावरणीय तापमान 37 डिग्री सेल्सियस से कम होता है, हम कांपने लगते हैं, जो एक प्रकार का व्यायाम है जिससे ऊष्मा पैदा होती है और शरीर का तापमान बढ़ जाता है। लेकिन पौधे में आंतरिक तापमान को स्थिर बनाए रखने के लिए ऐसी कोई क्रियाविधि नहीं होती है। विद्यार्थियों, दूसरा तरीका है समरूपण रखना। प्राणियों की बहुत बड़ी संख्या लगभग निन्यानवे प्रतिशत और लगभग सभी पौधे स्थिर आंतरिक पर्यावरण नहीं बनाए रख सकते। उनके शरीर का तापमान परिवेशी तापमान के अनुसार बदलता रहता है। जलीय प्राणियों में शरीर के तरल की परासरणीय सांद्रता परिवेशी अर्थात वायु जल की परासरणीय सांद्रता के अनुसार बदलती रहती है। ये प्राणी और पादप समरूपी अंग्रेजी में कन्फर्मर्स कहलाते हैं। जीव के लिए स्थिर आंतरिक पर्यावरण के लाभ को देखते हुए मुझे यह अवश्य पूछना चाहिए कि समरूपी विकसित होकर नियामक क्यों नहीं बने। मैंने अभी अभी जिस मानव सादृश्य का उदाहरण दिया है उसका स्मरण कीजिए। कितने लोग नहीं चाहते कि उनके पास में एयर कंडीशनर हो और कितने हैं जो वास्तव में उसे खरीद पाते हैं। बहुत से लोग गर्मी के महीनों में केवल पसीना निकल कर जाने देते हैं और उपानुकूलतम अंग्रेजी में सब ऑप्टिमम निष्पादन से संतोष कर लेते हैं। बहुत से जीवों के लिए ताप नियमन अंग्रेजी में सब ऑप्टिमल ऊर्जा के संदर्भ में खर्चीला है। यह बात मंजोरू, श्रु और गुंजन पक्षी जैसे छोटे प्राणियों के मामले में विशेष रूप से सच है। ताप हानि या ताप लाभ पृष्ठीय क्षेत्रफल अंग्रेजी में सरफेस एरिया का प्रकार है। चूँकि छोटे प्राणियों का पृष्ठीय क्षेत्रफल उनके आयतन की अपेक्षा ज़्यादा होता है, इसलिए जब बाहर ठंड होती है तो उनके शरीर की ऊष्मा बहुत तेज़ी से कम हो जाती है। ऐसी स्थिति में उन्हें उपापचय अंग्रेजी में मेटाबॉलिज्म द्वारा शरीर की ऊष्मा पैदा करने के लिए काफ़ी ऊर्जा खर्च करनी पड़ती है। यह मुख्य कारण है कि बहुत छोटे प्राणी बिरले ही ध्रुवीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं।
विकास क्रम के दौरान स्थिर आंतरिक पर्यावरण बनाए रखने की लागत और लाभ पर विचार किया जाता है। कुछ जातियों ने नियमन करने की क्षमता विकसित कर ली है, लेकिन केवल सीमित परास वाली पर्यावरणीय परिस्थितियों में। यह पर्यावरणीय परास ज़्यादा हो तो केवल समरूपण करते हैं। अगर दबाव भरी बाहरी परिस्थितियाँ स्थान विशेष में हैं अथवा केवल थोड़ी अवधि के लिए हैं तो जीव के पास दो अन्य विकल्प भी हैं। पहला विकल्प है वास करना। जीव दबावपूर्ण आवास में अस्थायी रूप से अधिक अनुकूलन क्षेत्र में चला जाए और जब दबाव भरी अवधि बीत जाए तो वापस लौट आए। मानव सादृश्य में यह नीति ऐसी है जैसे गर्मी की अवधि में व्यक्ति दिल्ली से शिमला चला जाए। अनेक प्राणी विशेषतः पक्षी शीत ऋतु के दौरान लंबी दूरी का प्रवास करके अधिक अतिथि अनुकूली क्षेत्रों में चले जाते हैं। प्रत्येक शीतकाल में राजस्थान के भरतपुर में स्थित प्रसिद्ध केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान साइबेरिया और अन्य अत्यधिक ठंडे उत्तरी क्षेत्रों से आने वाले प्रवासी पक्षियों को अतिथि के रूप में स्वागत करता है। दूसरा विकल्प है निलंबित करना। जीवाणुओं, कवकों और निम्न पादपों में विभिन्न प्रकार के मोटी भित्ति वाले बीजाणु बन जाते हैं, जिससे उन्हें प्रतिकूल परिस्थितियों में जीवित बचे रहने में सहायता मिलती है। उपयुक्त पर्यावरण उपलब्ध होने पर ये अंकुरित हो जाते हैं। विद्यार्थियों, अगर जीव प्रवास नहीं कर सकता तो वह समय में पलायन करके दबाव से बचता है। शीत ऋतु में भालुओं की शीत निष्क्रियता यानी हाइबरनेशन में जाना और उस समय पलायन से बचाव करने का जाना पहचाना मामला है। कुछ घोंघे और मछलियाँ ग्रीष्म ऋतु से संबंधित ताप और जल शुष्कन जैसी समस्याओं से बचने के लिए ग्रीष्म निष्क्रियता अर्थात एस्टिवेशन में चली जाती है। प्रतिकूल परिस्थितियों में झीलों और तालाबों में प्राणी प्लवक अंग्रेजी में जू प्लैंकटन की अनेक जातियाँ उपरति अर्थात डायापॉज में चली जाती हैं, जो निलंबित परिवर्धन की एक अवस्था है। आइए विद्यार्थियों, इस सत्र से अभ्यास के लिए आपके लिए एक गृह कार्य है। कुछ पृथुतापी और तनुतापी प्राणियों और पादपों के नाम पता कीजिए। हाल ही के वर्षों में भूमंडलीय तापमान में हुई वृद्धि जीवों के वितरण दायरे पर क्या प्रभाव डालेगी, चर्चा कीजिए। समुद्रवासी लाल, हरे और भूरे शैवालों में से किसकी गंभीरतम जल में मिलने की संभावना है, क्यों? सामान्यतः छोटे प्राणी ध्रुवीय इलाकों में नहीं पाए जाते, ऐसा क्यों, चर्चा कीजिए। शीत ऋतु में कौन से प्रवासी पक्षी भरतपुर की तरफ आते हैं और क्यों, जानकारी एकत्रित कीजिए।
आशा है आप सभी ने सत्र का आनंद लिया होगा और आज कुछ नया सीखा होगा। आपने आज के सत्र में जो कुछ सीखा उसका स्व अध्याय करते रहें और अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल हों। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ शीघ्र ही किसी नए उपविषय पर आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।